प्रार्थना एक एहसास है खुद के होने का, एक जरिया है अपने अंदर की शक्तियों को पहचानने का, प्रार्थना एक माध्यम है परम शक्ति से जुणने का, इश्वर से बात करने का, जैसे ही हम प्रार्थना करते हैं, हम सचे मन से अपनी सारी इच्छाओं को, सारी चिंताओं को, सारी प्रॉब्लम्स को इश्वर के सामने रख देते हैं, बड़े विश्वास के साथ, क्योंकि प्रेयर सिर्फ एक तरफा बात नहीं है, यह कनवर्सेशन है, इश्वर के साथ, दिवे शक्ति के साथ, जैसे ही हम प्रात्ना करते हैं, हमें दिवे शक्ति से जुट जाते हैं, हमें शांती मिलते हैं, मार्व दर्शन मिलता है, आगे बढ़ने के प्रेयर्णा मिलती है, प्रेयर में इतनी शक्ति हैं, जो हमारे जीवन को बदल देती हैं, तो यह प्रात्न ना सुनने से ना केवल आप अच्छी नीन करेंगे आप अपने अंदर शांदी का एसास करेंगे बल्कि सुभे और भी ज्यादा जोश, उत्सा और एक साकारत्मक उर्जा के साथ उठेंगे तो चलिए दोस्तों हम प्राथना शुरू करते हैं प्राथना शुरू करने से पहले अगर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज पहले उसे सब्सक्राइब किजिए और लाइक एंड शेयर करना ना भूले अब आप अराम से लेट जाएए अपनी आँखें बंद कर लीजे महसूस करें कि आपकी शरीर का हर भाग अराम में है विश्राम में है इस शर्ण आपको कुछ भी नहीं करना है बस विश्राम करना है और इस वीडियो को पूरा सुनना है ही ईश्र मेरे साथ दिन पर रहने के लिए मुझे संभालने के लिए आपको पहे दिल से धन्यवाद मेरी मार दर्शन के लिए मेरी रक्षा करने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद मेरी आज के सभी रुके हुए कारे को पूरन करने के लिए मेरे रास्ते में आने वाले सभी बाधाओं को दूर करने के लिए क्योंकि मैंने तो सिरफ कोशिश की थी पर आपने उसे सफर बना दिया थेंक यू, थेंक यू गॉट मेरे मादा पिदा जिन्होंने मुझे जन्म दिया उनका ध्यान रखने के लिए उनको संभालने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद ही इश्वर मुझे हर पल खुश रखने के लिए मुझे प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद ही इश्वर मेरे परिवार के सभी सदस्यों के चेहरे पर मुस्कान देने के लिए उन्हें हमेशा खुश रखने के लिए उन्हें हमेशा स्वस्थ रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दिल की गहराईयों से धन्यवाद ही इश्वर अगर मैंने दिन भर जाने अंजाने कोई बुरे विजाल बुरे भावनाई या कारे किये हों तो उसके लिए मुझे शमा करना आप करुना की सागर है शमा की सागर है मुझे सभी कार करें मुझे आशिरवाद दें जैसे जैसे ये दिन समाप्त होता है मैं अपनी सारी चिंताएं अपनी सारी डर अपनी सारी पॉब्लम्स तुमारे चड़नों में रख देता हूँ ताकि मैं चैन की नीन सो सकूँ ये इश्वर मुझे एक अच्छी अरामदायक नीन का आशिरवाद देना आरे साथ एक सच्चे और प्यारे मिलन का अनभाव कर सकूँ ये इश्वर मुझे आशिरवाद दे कि मैं अपना अगला दिन बुद्धी, जागरुकता, प्यार और खुशी के साथ बिताँ हे इश्वर, हे करना के सागर, मुझे सबिकार करें मुझे आशिरवाद दें, मुझे हीलिंग दें, मुझे प्यार करें मैं तुम्हारा हूँ, तुम मेरे हो, हमेशा के लिए मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ थेंक यू गॉट, थेंक यू, थेंक यू तुम्हे कोटी-कोटी परणा, के इश्वर, धन्यवाद, धन्यवाद, मेरा आज का दिन सफल बनाने के लिए धन्यवाद, थेंक यू तुम मेरे हूँ, तुम मेरे हूँ, थेंक यू